हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, mp gk के मॉक टेस्ट हम लोग सॉल्व कर रहे थे। तो इसमें हम लोग अभी तक चार टेस्ट आपके ख़त्म कर चुके हैं और ये आपका पांचवा चैप्टर यानी कि पांचवा टेस्ट है। याद रखिए, टेस्ट तभी लगाए जाते हैं जब हमारी तैयारी कंप्लीट हो जाती है। मॉक टेस्ट आपके तभी दिए जाते हैं जब आपकी तैयारी कंप्लीट हो चुकी हो और हम अपनी क्षमता जानने के लिए मॉक टेस्ट देते हैं, या साधारण भाषा में कह लीजिए कि हमें अपनी औकात पता करने के लिए मॉक टेस्ट देना पड़ता है। ठीक है, तो याद रखिए, इससे पहले आप लोग पूरा mp gk बहुत डिटेल के साथ पढ़ लीजिए, उसके बाद ही ये मॉक टेस्ट लगाइए। अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो हम लोगों ने पूरा कवर किया हुआ है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के नाम से, जो आपकी प्ले लिस्ट सूची है उसमें सभी चैप्टर बाय चैप्टर बहुत ही साधारण शब्दों में आपके लेक्चर ख़त्म किए गए। या फिर आपका सुपरफास्ट रिवीजन के रिवीजन के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसमें आपका सत्रह घंटे का एक पूरा क्लास एक पूरी है, उसी में आपका पूरा mp gk पड़ा हुआ है, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इसमें हम लोग टेस्ट पाँच में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखते हैं और उनके आंसर। थोड़ा दिख नहीं रहा होगा इसमें, प्रिंट सही नहीं है, फिर भी मैं हूँ ना दिखाने के लिए। तो चलिए, पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कर्क रेखा मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से गुजरती है। जो कर्क रेखा है मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से गुजरती है, सही है। भारत की मध्याह्न रेखा बयासी दशमलव पाँच डिग्री एकमात्र सिंगरौली जिले से गुजरती है। दोनों कथन आपके सही है। क्या है? दोनों कथन आपके सही हैं। क्वेश्चन है हमारा दूसरा, निम्न कथनों पर विचार करना है। निम्न कथनों पर विचार करना है। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत है। सही है। मध्य प्रदेश भारत में जनसंख्या की दृष्टि से छठवां राज्य व क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा बड़ा राज्य है, ये भी आपका सही है। साक्षरता की साक्षरता की दृष्टि से मध्य प्रदेश का स्थान भारतीय राज्यों में इक्कीस, वहीं लिंगानुपात की दृष्टि से अठारहवां है। ये भी आपका सही है। तो याद रखिए, पहला कथन क्या है? मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत है। दूसरा कथन है, मध्य भारत मध्य प्रदेश भारत में जनसंख्या की दृष्टि से छठवां स्थान है और क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा स्थान है, सही है। तीसरा कथन है, साक्षरता की दृष्टि से मध्य प्रदेश का स्थान स्थानीय राज्यों में इक्कीसवां है, वहीं लिंगानुपात की दृष्टि से अठारहवां है। तो इसमें आपके तीनों कथन सही होंगे, यानी कि डी ऑप्शन सही होगा। निम्नलिखित, इसमें क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य नहीं है? तो सभी असत्य नहीं है आपके। क्या होगा? डी होगा इसमें, असत्य नहीं है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ। क्या चलते हैं? क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा तीसरा, निम्न में से वे कौन से राज्य हैं जिनकी सीमाएं अविभाजित मध्य प्रदेश की सीमा को तो छूती थीं लेकिन विभाजन के बाद नहीं छूती हैं? आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा। तो इसमें आपके डी होगा, चारों सही होंगे। क्या होगा? चारों सही होंगे। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। मध्य प्रदेश में कितने जिलों की सीमा उत्तर प्रदेश से लगी हुई है? मध्य प्रदेश के कितने जिलों की सीमा उत्तर प्रदेश से लगी हुई है? तो तेरह। लेकिन याद रखिए अब निवाड़ी भी आपका अलग जिला बन गया है, तो इसकी सीमा भी उत्तर प्रदेश से लगी हुई है, तो अब हो जाएगा आपका चौदह। कितना? चौदह। पहले था निवाड़ी ना बनने से पहले आपके तेरह जिले आपके उत्तर प्रदेश की सीमा से लगते थे, लेकिन जैसे ही आपका निवाड़ी जिला बना तो आपका चौदह हो गया। क्वेश्चन है पाँच, निम्न में सही छांटना है। निम्न में सही उत्तर हमें छांटना है। कर्क रेखा चौदह जिलों से गुजरती है, बिल्कुल सही है। क्या है? कर्क रेखा चौदह जिलों से गुजरती है, बिल्कुल सही है। रतलाम कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, ये भी आपका सही है। कर्क रेखा बघेलखंड के पठार को दो भागों में बांटती है, ये भी सही है। कर्क रेखा आपकी बालाघाट से गुजरती है, ये आपका गलत है। क्या है? ये गलत है। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपका एक दो तीन कथन सही है, चार आपका गलत है। तो इसमें होगा आपका बी ऑप्शन सही, एक दो तीन कथन सही है। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ, सॉरी सिक्स की तरफ। मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति क्या है? मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति क्या है? इक्कीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश से छब्बीस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश तक, सही है। चौहत्तर डिग्री नौ मिनट पूर्वी देशांतर से बयासी डिग्री अड़तालीस मिनट पूर्वी देशांतर, ये भी सही है। तो इसमें आपके दोनों कथन सही होंगे, यानी कि सी ऑप्शन सही होगा, एक और दो कथन दोनों सही होंगे इसमें। क्वेश्चन है हमारा सात, मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से मिलती है? मध्य प्रदेश जो है इसकी सीमा कितने राज्यों से मिलती है? तो यह आपके पांच, कौन कौन से? ये आपका महाराष्ट्र हो गया, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। कितने? पांच। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा आठ, मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से मिलती है? तो उत्तर प्रदेश। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। नौवां क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की न्यूनतम सीमा किस राज्य से मिलती है? तो गुजरात। मध्य प्रदेश की न्यूनतम सीमा किस राज्य से मिलती है? गुजरात। ठीक है, नौ में आपका ए है। चलते हैं दस की तरफ, क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्या है क्वेश्चन नंबर हमारा दस, कि मध्य प्रदेश की सीमा गुजरात के किस जिले से मिलती है? मध्य प्रदेश की सीमा गुजरात के किस जिले से मिलती है? तो ये आपका बड़ौदा, डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है ग्यारह, कर्क रेखा प्रदेश के कितने जिलों से गुजरती है? तो ये है आपकी चौदह। कर्क रेखा आपकी गुजरती है चौदह जिलों से। कितने? चौदह जिलों से। और याद रखिए ये अगर राज्यों की बात हम लोग करें तो ये आठ राज्यों से गुजरती है। कर्क रेखा हमारे भारत में आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से हैं? गुजरात, फिर उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। ठीक है, सभी राज्यों को आप अच्छे से क्रम बाई क्रम याद कर लें, जिससे आपकी बहुत से क्वेश्चन सही हो जाएंगे उससे। ठीक है, तो आठ राज्यों से हमारी कर्क रेखा गुजरती है और मध्य प्रदेश के कितने जिलों से? चौदह जिलों से। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। मध्य प्रदेश में कोयला किस समूह की चट्टानों में पाया जाता है? तो यह आपका गोंडवाना समूह, सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा तेरह, मध्य प्रदेश की सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ की ऊंचाई कितनी है? तो ये आपकी तेरह सौ पचास मीटर। मध्य प्रदेश की सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ की ऊंचाई आपकी तेरह सौ पचास मीटर, ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा चौदह, निम्न में से धारवाड़ शैल समूह से प्राप्त प्रमुख खनिज कौन से हैं? तो ये आपकी धारवाड़ से मैग्नीज एवं संगमरमर। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका ए ऑप्शन सही होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। नर्मदा घाटी किस पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है? नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है? तो ये आपका विंध्याचल एवं सतपुड़ा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपका डी सही है। क्वेश्चन है हमारा सोलह, मध्य प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? क्या पूछ रहा है? असत्य है। मध्य प्रदेश एक स्थलरुद्ध राज्य है, सही है। कर्क रेखा राज्य के मध्य से होकर गुजरती है, सही है। मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों से मिलती है, सही है। राज्य का क्षेत्रफल देश का क्षेत्रफल का उन्नीस दशमलव छः प्रतिशत है, ये आपका गलत है। तो क्वेश्चन नंबर सोलह में आपके ए बी सी सही है, लेकिन डी ऑप्शन गलत है। इसमें क्या होगा? डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्या है सत्रह क्वेश्चन हमारा? मालवा पठार की सबसे ऊंची चोटी क्या है? मालवा पठार की सबसे ऊंची चोटी सिगार है। क्या है? सिगार है। सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है अठारह, नौगांव किस प्राकृतिक प्रदेश में स्थित है? नौगांव आपका किस प्राकृतिक प्रदेश में स्थित है? तो ये आपका बुंदेलखंड पठार में। अठारह में आपका ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है उन्नीस, मध्य प्रदेश की लावा के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? मध्य प्रदेश में लावा के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? तो ये हुए हैं मालवा का पठार से। कहाँ से? मालवा के पठार से, यानी कि बी ऑप्शन सही है।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। पंचमढ़ी किस श्रेणी पर अवस्थित है? तो ये आपकी महादेव श्रेणी पर। पंचमढ़ी आपकी महादेव श्रेणी पर स्थित है। क्वेश्चन हमारा इक्कीस, बाघ सीरीज कहाँ स्थित है? कहा जाता है, सॉरी बाघ सीरीज कहा जाता है क्रेटेशियस कल्प को। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आपका ए ऑप्शन सही है। क्या है? ए ऑप्शन सही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। क्या है क्वेश्चन है बाईस, भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश भाग है। भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश भाग है गोंडवाना लैंड का। क्वेश्चन नंबर बाईस में आपका बी ऑप्शन सही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, अरावली पर्वत को किस पहाड़ी के नाम से जाना जाता है? अरावली पहाड़ी को दिल्ली की पहाड़ियां के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस में आपका बी ऑप्शन सही है। फिर है हमारा चौबीस क्वेश्चन, सिद्ध सिद्ध बाबा पहाड़ी किस पठार में स्थित है? तो याद रखना सिद्ध बाबा पहाड़ी आपकी बुंदेलखंड पठार में स्थित है। सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है पच्चीस, कर्क रेखा किस जिले से होकर गुजरती है? कर्क रेखा किस जिले से होकर गुजरती है? अनूपपुर, सागर, राजगढ़। क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। पच्चीस में आपका डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की तरफ। सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़। छब्बीस में आपका ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा सत्ताईस, नर्मदा नर्मदा व सोन घाटी का निर्माण किस समूह के अंतर्गत आता है? तो ये आपका तृतीयक समूह के। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में आपका डी ऑप्शन सही होगा। फिर है हमारा क्वेश्चन अट्ठाईस, विंध्याचल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? विंध्याचल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी अमरकंटक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में आपका सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा उनतीस, निम्न में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा बनाती है? तो यह आपकी ताप्ती नदी। ताप्ती नदी मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा बनाती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। क्या है तीस हमारा?
विंध्याचल पर्वत से निम्न में से किस नदी का उद्गम नहीं होता है? विंध्याचल पर्वत से निम्न में से किस नदी का उद्गम नहीं होता है? नर्मदा का होता है, सोन का होता है, बेतवा का भी होता है, ताप्ती का नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर तीस में आपका डी होगा। क्या होगा? ताप्ती। क्वेश्चन है इकतीस, पृथ्वी की प्रथम कठोर चट्टान कौन से काल की मानी जाती है? तो यह है आपकी आग्य महा, आद्य महाकल्प यानी कि आर्कियन काल की। क्वेश्चन नंबर इकतीस में आपका ए है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, मैकाल अमरकंटक श्रेणी का निर्माण हुआ है। बलुआ पत्थर, क्वार्ट्ज, अवसादी चट्टान, ये सभी। तो बत्तीस में आपका डी होगा। क्या होगा? ये सभी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अपने तैंतीस की तरफ। चंबल घाटी मध्य प्रदेश के किस भौतिक विभाग में स्थित है? चंबल घाटी मध्य प्रदेश के किस भौतिक विभाग में स्थित है? तो यह आपकी मध्य भारत पठार में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में आपका सी ऑप्शन सही होगा। बात करते हैं चौंतीस क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची ऊंची चोटी धूपगढ़ स्थित है। मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी जो धूपगढ़ है ये है महादेव पहाड़ियों में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है पैंतीस, मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन पचमढ़ी कहाँ स्थित है? तो ये भी आपका महादेव पहाड़ियों में है। कहाँ? महादेव पहाड़ियों। बी ऑप्शन सही है। फिर आता है हमारा छत्तीस क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पठार की सर्वोच्च चोटी सिद्ध बाबा की पहाड़ी है? तो ये आपकी बुंदेलखंड की। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में आपका बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा सैंतीस, बालाघाट जिले में पाई जाने वाली धारवाड़ शैल समूह को किस सीरीज के नाम से जाना जाता है? तो इसे जाना जाता है चिल्पी सीरीज। सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा अड़तीस, क्या है? अड़तीस, मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों से लगती है, इनमें से कौन से राज्य से सीमा नहीं लगती है? छत्तीसगढ़ से लगती है, महाराष्ट्र, राजस्थान, लेकिन झारखंड से नहीं लगती है। क्या होगा? डी होगा इसमें। छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और गुजरात से लगती है, पांच राज्यों से। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा मिसप्रिंट हो गया, दो बार छप गया।
क्या है? मध्य प्रदेश का कौन सा शहर सिंधु गंगा के मैदान में स्थित है? ये आपका ग्वालियर है। किन जिलों का समूह बुंदेलखंड क्षेत्र में आता है? तो इसमें टीकमगढ़, दमोह, छतरपुर। निवाड़ी भी अब आएगा क्योंकि निवाड़ी भी झांसी के पास ही है बुंदेलखंड में, ठीक है। क्वेश्चन है चालीस, शहडोल जिला किस पठार के अंतर्गत आता है? तो शहडोल आपका बघेलखंड पठार के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर चालीस में आपका बी होगा। तो ये था आपका पांचवा टेस्ट, ठीक है। अगली क्लास में हम लोग छठवां टेस्ट देखेंगे। तो याद रखिए, आप उस क्लास को पूरी देख लीजिए, सत्रह घंटे की है करीब, आप देख लेंगे, आपका जो भी बेसिक है वो क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आप लोग टेस्ट लगाते रहिए, वो उतना काफ़ी है। फिर चाहे M P P C S हो या फिर चाहे कोई आपका स्टेट पी स्टेट एग्जाम हो वन डे, उससे बाहर आपका नहीं जाएगा क्योंकि बहुत ही डिटेल में पढ़ाया गया है वहाँ। तो वहाँ जाकर देख लें आप लोग मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान।